नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। जैक बोर्ड आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन 15 जुलाई से शुरू। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल यानी जैक बोर्ड अपनी शैक्षणिक स्थिति को पटरी पर लाने की दिशा में लगातार सार्थक कदम उठा रहा है। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने कहा है कि Jharkhand में पठन पाठन को पटरी पर लाने की हर मुमकिन कार्रवाई की जा रही है। इसी क्रम में उन्होंने बताया कि 15 जुलाई से आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं कक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि जहां बच्चों ने परीक्षा दी है वहीं मूल्यांकन कार्य भी कराया जाएगा। इस संबंध में जैक ने जिलों को दिशा निर्देश भी जारी कर दिया है। जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि परीक्षा के बाद उत्तर पुस्तिकाएं संबंधित केंद्र पर ही सुरक्षित रखी जाए। किसी केंद्र पर उत्तर पुस्तिका रखने की समुचित व्यवस्था नहीं है तो उसे दूसरे केंद्र पर रखा जा सकता है। बता दें, उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन संबंधित केंद्र के शिक्षकों द्वारा ही किया जाएगा। Jharkhand में अकाल की स्थिति। Jharkhand में मानसून कमजोर पड़ गया है। राज्य में सामान्य से करीब 45 प्रतिशत कम बारिश हुई है। बारिश की कमी का असर अब खेती बाड़ी पर दिखने लगा है। धान का बिचड़ा पीला पड़ने लगा है। इसको लेकर कृषि विभाग भी गंभीर हो गया है। कृषि विभाग ने बारिश की वर्तमान स्थिति को देखते हुए बिरसा कृषि विश्वविद्यालय से सलाह मांगी है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को भी राज्य में बारिश और खेती की वर्तमान स्थिति से अवगत कराया गया। विभागीय निदेशक ने जिला कृषि पदाधिकारियों को सतर्क रहने को कहा है। वहीं कृषि मंत्री बादल ने विभाग के वरीय अधिकारियों के साथ जल्द बैठक कर स्थिति की समीक्षा करने की बात कही है। कृषि वैज्ञानिकों का कहना है कि अभी स्थिति बिगड़ी नहीं है, लेकिन कुछ दिनों तक बारिश की स्थिति इसी तरह रही तो खरीफ फसल को नुकसान हो सकता है। Jharkhand में कोरोना की एक्टिव केस 600 के पार। Jharkhand में कोरोना संक्रमण की रफ्तार दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। 9 जुलाई को 125 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इससे राज्य में एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर 602 हो गई है। सबसे अधिकांश रांची में है, जहां बता दें शनिवार 9 जुलाई को चौहत्तर सौ सोलह सैंपल की जांच हुई है। इसमें से 125 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। वहीं रांची में एक संक्रमित मरीज की इलाज के दौरान मौत भी हुई है। जुलाई महीने में कोरोना संक्रमण से यह दूसरी मौत हुई है। Jharkhand में 46 लाख लोगों ने खुलवाए digital health account. Ayushman Bharat digital mission के तहत हेल्थ अकाउंट खोलने में Jharkhand के लोग काफ़ी रुचि दिखा रहे हैं। इस डिजिटल मिशन के तहत राज्य के छियालीस पॉइंट चार नौ लाख लोगों ने अपने डिजिटल हेल्थ अकाउंट खुलवाए हैं। इन सभी को यूनिक डिजिटल नंबर आभा मिले हैं। वहीं 160 अस्पतालों, क्लिनिकों तथा उनहत्तर चिकित्सक व नर्सों का सत्यापन भी हुआ है। बता दें, इस डिजिटल मिशन के तहत अपना हेल्थ अकाउंट खुलवाने में पूर्वी सिंहभूम के लोग सबसे आगे हैं, जहां छः लाख अस्सी हज़ार लोगों ने इसमें अपनी रुचि दिखाते हुए अपना अकाउंट खुलवाकर यूनिक आभा नंबर लिया है। वहीं दूसरे स्थान पर रांची जिला है। सादगी से मना कुर्बानी का पर्व बकरीद। कुर्बानी का पर्व बकरीद मनाया गया। बता दें, मस्जिदों में नमाज अदा की गई। देश और राज्य के लिए अमन, चैन और सद्भावना के साथ रहने के उद्देश्य से विशेष दुआ किया गया। मुख्यालय थाना रोड स्थित जामा मस्जिद के इमाम मौलाना ने नमाज पढ़ी। उन्होंने कहा कि ईद उल अजहा कुर्बानी का पर्व है। इस मौके पर अपने पालनहार परवरदिगार और इब्राहिम को राजी करने के लिए कुर्बानी पेश करते और यह त्यौहार हमें प्रेम, सद्भावना, त्याग और बलिदान का प्रेरणा देता है। तैमारा घाटी के पास मोबाइल में समय और तारीख नहीं बदलता। रांची जमशेदपुर रोड में नामकुम प्रखंड के कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय व तैमारा घाटी के आसपास मोबाइल में समय व वर्ष बदलने की रहस्यमयी घटना इन दिनों चर्चा में है। कहा जा रहा है कि मोबाइल में तिथि डेढ़ वर्ष आगे चली जाती है। बता दें, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के शिक्षकों के मोबाइल में यह बदलाव की बात सामने आई थी। विद्यालय में उपस्थिति बनाने के दौरान बदलाव के कारण उपस्थिति दर्ज नहीं हो पाने की बात भी कही गई थी। कस्तूरबा विद्यालय नामकुम के दूसरी ओर राजकीयकृत उत्क्रमिक मध्य विद्यालय जामचुआ है। विद्यालय की प्रभारी अलका रानी देमता से बात की, जिसमें प्रभारी प्रधानाध्यापिका ने बताया कि उन्हें ऐसी समस्या कभी नहीं हुई। वहीं विद्यालय के एक शिक्षक कभी-कभी इस तरह की शिकायत करते हैं, पर यह केवल उन्हीं के मोबाइल में होता है। महाप्रभु जगन्नाथ मौसी से विदा लेकर पहुंचे देवालय। गुमला जिले के सभी बारह प्रखंडों में रविवार को घूरती रथ यात्रा मेला लगा। मौसम खराब था, बारिश हो रही थी, इसके बाद भी श्रद्धालु मेला पहुंचे। भगवान जगन्नाथ, भाई बलभद्र एवं बहन सुभद्रा की पूजा अर्चना की। श्रद्धा से पूजा करने के बाद मेला घूमे। बता दे, मौसी से जब महाप्रभु अपने भाई एवं बहन के साथ विदा लेने लगे तो बारिश शुरू हो गई। बारिश में भीगते हुए महाप्रभु मौसी से विदा लेकर देवालय पहुंचे। रथ खींचने के लिए लोगों की भीड़ लग गई। इस दौरान महाप्रभु के जयकारे से पूरा वातावरण गूंज उठा। पीएम मोदी का देवघर एयरपोर्ट पर 17 मिनट का होगा संबोधन। पीएम मोदी देवघर एयरपोर्ट के उद्घाटन के बाद 17 मिनट तक कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। पीएम एयरपोर्ट के समीप मंच पर डेढ़ बजे पहुंचेंगे। गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे मंच पर स्वागत भाषण देंगे। उसके बाद केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया एवं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का संबोधन होगा।
इस बीच प्रधानमंत्री देवघर कोलकाता की पहली पैसेंजर फ्लाइट को हरी झंडी दिखाएँगे। वहीं विभिन्न योजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास किया जाएगा। अंत में प्रधानमंत्री 17 मिनट तक कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। पीएम के साथ मंच पर Jharkhand सरकार के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख, पर्यटन मंत्री हफीजुल हसन व देवघर विधायक नारायण दास रहेंगे। Jharkhand में 1932 के खतियान आंदोलन का वॉल पेंटिंग। वॉल पेंटिंग से एक सख्त Jharkhand में 1932 के खतियान के आंदोलन को धार देने के साथ साथ कला संस्कृति से भी लोगों को जागरूक कर रहा है। बता दें, बीएचयू से पेंटिंग में ग्रेजुएट इस शख्स का नाम महावीर महतो है। Jharkhand में 1932 के खतियान के आंदोलन से प्रेरित होकर वे चित्रकारी कर रहे हैं। बता दें, गिरिडीह जिले के बगोदर के खेत को उच्च विद्यालय की चारदीवारी पर Jharkhand की कला संस्कृति की झलक का श्रेय इन्हें जाता है। पेंटिंग के जरिए ये लोगों को Jharkhand कला संस्कृति से रूबरू करा रहे हैं। Jharkhand के स्कूलों में जुमा पर जबरन छुट्टी मामले में बड़ा खुलासा। Jharkhand के कितने स्कूलों में शुक्रवार को अवकाश हो रहा है, इसकी जांच होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने एक सप्ताह में जामताड़ा सहित पूरे राज्य में इसकी जांच कराकर रिपोर्ट देने को कहा। उन्होंने कहा, शिक्षक हो या अफसर, इस मामले में जो भी जिम्मेदार होंगे उसके विरुद्ध सख्त कार्रवाई होगी। बता दें, शिक्षा मंत्री ने छपी खबर शुक्रवार को जबरन स्कूल बंद करवा रहे मुस्लिम पर संज्ञान लेते हुए जामताड़ा के जिला शिक्षा पदाधिकारी, सभी प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी तथा बीआरपी सीआरपी के पदाधिकारियों को तलब किया है। 1500 बैंक अधिकारियों का हल्ला बोल, आंदोलन की चेतावनी। Bio AGM Ranchi bank of India अधिकारी संघ Jharkhand राज्य इकाई के 18वीं वार्षिक आम सभा बैठक में सरकार की निजीकरण की नीति की आलोचना करते हुए इस निर्णय के खिलाफ लड़ाई जारी रखने का निर्णय लिया गया। ऑफिसर्स एसोसिएशन की एजीएम में लगभग 1500 अधिकारियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। Federation of bank of India officers association के चेयरमैन बीएन मधुसूदन ने कहा है कि निजीकरण के खिलाफ हमारी लड़ाई आम जन की मेहनत की गढ़ी कमाई को सुरक्षित रहने की लड़ाई है। पीएम मोदी रांची को 1000 करोड़ की सौगात देंगे। रांची सांसद संजय सेठ ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 जुलाई को Jharkhand को तमाम बड़ी योजनाओं की सौगात देंगे। इनमें रांची लोकसभा क्षेत्र के लिए 1000 करोड़ रुपए की योजनाएँ भी शामिल हैं। रविवार को मीडिया से बातचीत में उन्होंने बताया कि इन योजनाओं में सबसे महत्वपूर्ण रातू रोड में एलिवेटेड कॉरिडोर का निर्माण है। बीते चार दशक से क्षेत्र की जनता इसकी प्रतीक्षा कर रही थी। मेरे लिए तो रातू रोड में एलिवेटेड कॉरिडोर का निर्माण एक बड़े सपने का पूरा होने जैसा है।
डीलर पर कालाबाजारी का आरोप लगा ग्रामीणों ने किया हंगामा। गढ़वा के केतार प्रखंड के मुकुंदपुर पंचायत में मां अम्बे महिला स्वयं सहायता समूह द्वारा संचालित राशन दुकान के संचालक वीरेंद्र पासवान पर ग्रामीणों ने राशन की कालाबाजारी का आरोप लगाया है। बता दें, रविवार की दोपहर में मां अम्बे स्वयं सहायता समूह के संचालक वीरेंद्र पासवान अपने दुकान के बगल के घर में 18 बोरा राशन रख रहे थे। उन्हें मुकंदपुर गांव के ही उमेंद्र प्रसाद सहयोग कर रहा था। इसे देखकर कुछ ग्रामीणों ने डीलर पर कालाबाजारी का आरोप लगाते हुए हंगामा करने लगे। ग्रामीणों ने इसकी सूचना मुखिया मूंगा शाह को भी दी है। मेकअप करने वाली युवतियों के लिए बुरी खबर। सजने संवरने वाली युवतियां महिलाओं के लिए बुरी खबर है। बता दें, उनके रोजमर्रा के फैशन और मेकअप पर जाने अनजाने बड़ी आफत आ गई है। कॉस्मेटिक के दाम में पिछले तीन माह के दरमियान 20 से 30 प्रतिशत तक की वृद्धि हुई है, जिससे हर तरह के श्रृंगार प्रसाधन महंगे हो गए हैं। सीएम Hemant ने साहेबगंज को दी बड़ी खुशखबरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 12 जुलाई को देवघर बाबा बैद्यनाथ धाम आगमन के पहले ही Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने साहेबगंज को बड़ी खुशखबरी दी है। सीएम ने साहेबगंज रेलवे स्टेशन के पश्चिमी केबिन के नज़दीक पथ ऊपरी पुल के निर्माण के लिए अड़तीस करोड़ चौबीस लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ चौवालीस रुपये की प्रशासनिक स्वीकृति दी है। इसी राशि में भू अर्जन और पहुंच पथ का भी निर्माण खर्च शामिल है। इस राशि में राज्य अंश के तेईस करोड़ इकतालीस लाख अड़सठ हज़ार छः सौ बयासी रुपये के वहन की स्वीकृति और उक्त राशि की अग्रिम निकासी करते हुए रेल मंत्रालय को उपलब्ध कराने को भी स्वीकृति दे दी गई है। जामताड़ा के सौ से अधिक स्कूलों में शुक्रवार को साप्ताहिक अवकाश को लेकर शिक्षा मंत्री सख्त। Jharkhand के जामताड़ा में एक सौ से अधिक विद्यालयों में शुक्रवार को अवकाश दिया जा रहा है। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने जामताड़ा में सौ से अधिक स्कूलों में शुक्रवार को अवकाश होने के मामले को लेकर अधिकारियों को तलब किया है। शिक्षा मंत्री ने जामताड़ा के शिक्षा विभाग से जुड़े तमाम अधिकारियों को आवास पर बुलाया है। अनुमान है कि इन अधिकारियों से मामले की जानकारी ली जाएगी। Jharkhand के महापुरुषों की प्रतिमा स्थापित करने को लेकर अभियान। Jharkhand की राजधानी रांची के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में रविवार को सामूहिक राष्ट्रगान का आयोजन किया गया। राष्ट्रीय युवा शक्ति की ओर से आयोजित कार्यक्रम में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए। लोग हाथों में राष्ट्रीय ध्वज लेकर एक साथ राष्ट्रगान गाया। Jharkhand के महापुरुषों की प्रतिमा स्थापित करने के लिए युवा शक्ति ने अभियान चलाया है। इसी के निमित्त मोराबादी मैदान में यह कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम के मध्य से आम लोगों से प्रतिमा निर्माण हेतु सहयोग की अपील की जा रही है।
गलत इलाज करने पर हजारीबाग के डॉक्टर को 33 लाख का जुर्माना। हजारीबाग शहर के प्रसिद्ध हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर भानु शंकर को गलत इलाज करने के आरोप में दोषी पाए जाने के बाद 33 लाख का आर्थिक दंड लगाया गया। डॉक्टर भानु शंकर पर 2014 में उपभोक्ता न्यायालय में गलत इलाज करने को लेकर प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। दर्ज प्राथमिकी में दारू झुमरा निवासी अशोक यादव द्वारा बताया गया था कि डॉक्टर भानु शंकर के द्वारा गलत इलाज के कारण उनकी नाबालिग बेटी सपना कुमारी का हाथ काटना पड़ा था। हालाँकि सुनवाई जून माह में ही हुई थी और अब फैसले की कॉपी जारी की गई है। लोहरदगा के अजीत उरांव का टी ट्वेंटी ब्लाइंड क्रिकेट विश्व कप के ट्रायल में चयन। Jharkhand के लोहरदगा जिले के सदर प्रखंड अंतर्गत हेसल मंगल टोली गांव निवासी सुकरू उरांव के सबसे छोटे पुत्र अजीत उरांव का चयन टी ट्वेंटी ब्लाइंड क्रिकेट विश्व कप के ट्रायल कैंप के लिए हुआ है। यह 12 दिवसीय कैंप बेंगलोर में 11 जुलाई से होगा। इस चयन कैंप में cricket association for the blind in India देश से शीर्ष छप्पन ब्लाइंड क्रिकेटरों को आमंत्रित किया गया है। Jharkhand के 24 जिलों में बनेगा विटनेस सेंटर। Jharkhand के सभी 24 जिलों में अति संवेदनशील गवाह यानी महिला, बच्चे, दिव्यांग और वृद्ध की गवाही के लिए अलग से सेंटर बनाया जाएगा ताकि गवाही के दौरान उनका अपराधी से आमना सामना नहीं हो। इसके लिए चतरा कोर्ट में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर गवाही सेंटर बना दिया गया है। इसी तर्ज पर पूरे Jharkhand में गवाही सेंटर बनाया जाना है। बता दें, सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर इस प्रोजेक्ट के लिए तीन सदस्यीय कमेटी बना दी गई है। उक्त कमेटी में हाई कोर्ट के justice R Mukhopadhyay, justice doctor S N Pathak और जस्टिस गौतम चौधरी शामिल हैं। महिलाएं खुले में नहाने को ना हो मजबूर, सीएम Hemant. Jharkhand की युवतियां महिलाओं को खुले में नहाने को मजबूर ना होना पड़े, इसके लिए प्रस्तावित उन्नत ग्रामों में तालाब, कुआं, डोभा आदि जगहों पर स्नानागार बनाए जाएंगे। Jharkhand राज्य अनुसूचित जाति सहकारिता विकास निगम लिमिटेड के प्रबंध निदेशक अजय नाथ झा ने शनिवार को बैठक में इस बाबत अधिकारियों को निर्देश दिए। प्रबंध निदेशक ने मोराबादी स्थित कल्याण कॉम्प्लेक्स में अनुसूचित जाति उन्नत ग्राम योजना की समीक्षा बैठक में बताया कि अनुसूचित जाति उन्नत ग्राम योजना को अब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर उन्नत ग्राम योजना के नाम से जाना जाएगा।
पलामू के सहारा ऑफिस में लगी आग। पलामू के मेदिनीनगर में रेडमा बाईपास रोड स्थित सहारा इंडिया के फ्रेंचाइजी ऑफिस में रविवार सुबह पाँच बजे आग लग गई। इससे ऑफिस के फर्नीचर, कंप्यूटर और कागजात वगैरह जलकर नष्ट हो गए। लगभग सात लाख रुपए का नुकसान होने का अनुमान है। मिली जानकारी के अनुसार रविवार सुबह पाँच बजे ऑफिस से धुआं निकलते हुए मकान मालिक ने देखा। इसके बाद ऑफिस के फ्रेंचाइजी मैनेजर अनिल अग्रवाल को सूचना दी गई, जिसके बाद आग बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड को फोन किया गया। हेमंत सरकार की हालात खराब, बजट की मात्र 9 प्रतिशत राशि खर्च। Jharkhand की जनता को समय से कल्याणकारी और विकास योजनाओं का लाभ पहुंचाने के लिए Jharkhand सरकार ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए भी आउटकम बजट पेश किया था, लेकिन पहली तिमाही की योजना मद के बजट व्यय को देखकर यह स्पष्ट हो रहा है कि परिणाम की गति सुस्त है। बता दें, अप्रैल से जून 2022 तक राज्य सरकार के कुल प्लान बजट सत्तावन हज़ार दो सौ उनहत्तर करोड़ में से महज इक्यावन सौ पचास करोड़ की राशि ही व्यय हुई है। स्पष्ट है कि खर्च योजना मद के महज आठ पॉइंट नौ नौ प्रतिशत के दायरे में रहा है। जेएसएससी में निकली बम्पर वैकेंसी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग में नौकरी पाने का एक अच्छा मौका है। इसके लिए जेएसएससी ने Jharkhand सचिवालय स्टेनोग्राफर प्रतियोगिता परीक्षा के तहत स्टेनोग्राफर के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे हैं। इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवार जो इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वे जेएसएससी के आधिकारिक वेबसाइट J S S C dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 27 जुलाई है। Jharkhand में बड़े पैमाने पर आईएएस अधिकारियों का तबादला। रांची डीसी राहुल सिन्हा। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने आईएएस अधिकारियों का तबादला किया है। इसमें कई ऐसे अधिकारी हैं जिनके तबादले को लेकर पहले से ही अटकलें लगाई जा रही थी। सरकार द्वारा किए गए तबादले की सूची में रांची जिला के डीसी से लेकर राज्यपाल के प्रधान सचिव तक का नाम शामिल है। रांची डीसी छवि रंजन अपने कार्यकाल के दौरान कई मामलों को लेकर चर्चा में रहे हैं। विधानसभा के अंदर सत्ताधारी विधायक से लेकर विपक्षी विधायक ने भी उनके व्यवहार और कार्यशैली को लेकर कई बार सवाल उठाया था। बता दें, नूपुर शर्मा मामले में रांची मेन रोड इलाके में हुए उपद्रव को लेकर भी छवि रंजन पर सवाल उठ रहे थे। राज्य सरकार ने जो तबादले किए हैं उसमें राहुल कुमार सिन्हा रांची के डीसी बने हैं, वहीं शशि रंजन नगर आयुक्त रांची बने। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi News फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।